नमस्कार दोस्तों, sanyam boutique में आपका स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में हम लगाएंगे गले में अंडरग्राउंड पाइपिंग। अंडरग्राउंड यानी कि gumpiping हम गले में लगाएंगे। तो gumpiping आपको किस तरीके से लगानी है, बिल्कुल आसान तरीका आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो ये आप देख सकते हैं अंदर की साइड से भी हमारी ये पाइपिंग गुम लगी हुई है, ठीक है। अंदर बाहर से हमारी ये पाइपिंग एक बराबर है, एक जैसी फिनिशिंग हमारी आई हुई है। तो आपको ये पाइपिंग किस तरीके से लगानी है, बिल्कुल आसान तरीका आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो चलिए बने रहिए इस वीडियो में एंड तक। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले आपको कपड़ा ले लेना है, जिस कपड़े पे आपको गला अपना लगाना है, ठीक है। ये हमने अपना गोल गला ले लिया है। आप कोई भी शेप का गला ले लें, पान, स्वीट हार्ट, जिस भी गले में आप लगाना चाहें वो गला आपको ले लेना है। अब देखिए, यहाँ से आपको ब्रॉडनेस का निशान लगा लेना है पहले। तो साढ़े पाँच इंच हम गले की चौड़ाई रखेंगे, आप अपने हिसाब से ले लें जितनी भी आप रखते हैं। तो हम साढ़े पाँच इंच रखेंगे। तो साढ़े पाँच इंच पे इसको इस तरीके से गले को सेट करते हुए आपको सिलाई लगानी है और गले को चिपका लेना है, ठीक है। सिलाई आपको ज़्यादा दूरी पे नहीं लगानी है, एक या दो पॉइंट की दूरी पे आपको ये सिलाई लगानी है। तो इसको गले को इस तरीके से आपको चिपका लेना है सिलाई की मदद से। अब इसके बाद एक्स्ट्रा कपड़ा ऊपर की ओर फोल्ड करेंगे इसमें और एक एक पैर की सिलाई आपको लगा देनी है। एक्स्ट्रा कपड़े को अंदर फोल्ड कर देना है, नॉर्मल जिस तरीके से आप गला बनाते हैं। तो इसके बाद क्या करना है, ये एक्स्ट्रा जो कपड़ा है हमारा इसको कटिंग करके निकाल देना है। तो देखिए, ये गला हमारा बन चुका है। अब इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे इस तरीके से गले को मिलाते हुए सेंटर का कट लगाने लगे, ठीक है। सेंटर कट आपको लगा लेना है। तो इस सेंटर कट हमारा लग चुका है। तो गला हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब इसके बाद हमें लगानी है इसमें पाइपिंग, ठीक है। तो पाइपिंग बनाने के लिए आपको क्या करना है, रेब का कपड़ा लेना होता है। ये हमारा रेब का कपड़ा है, सीधा कपड़ा आपको नहीं लेना है। गले में जब भी पाइपिंग लगाएंगे तो रेब का कपड़ा आपको लेना है। इस तरीके से गले के बराबर आपको पट्टी कटिंग कर लेनी है, ठीक है। एक इंच फालतू इसको कपड़े को कटिंग कर लें इस तरीके से। अब इस कपड़े में हम पाइपिंग बनाएंगे। अगर आपके पास रेडीमेड बनी हुई पाइपिंग है तो आप अपनी रेडीमेड पाइपिंग ले लें, पर हम पाइपिंग बनाएंगे इसमें। तो देखिए, ये धागा है, ये पाइपिंग में धागा यूज होता है, तो इस धागे का हम यूज करते हैं। ये आपको जहाँ से आप रील बुकरम वगैरह सामान लेते हो वहाँ से बड़ी आराम से ये धागा मिल जाता है।
तो इस धागे को हमें बीच में रखना होता है इस तरीके से, तभी हमारी पाइपिंग एक बराबर गोल पाइपिंग हमारी बनती है। तो ठीक है, इस धागे का हम यूज करते हैं जब भी पाइपिंग बनाते हैं गले में, बाजू में, चाक में, तो इस धागे को हमें कपड़े के अंदर एडजस्ट करना होता है। तो यहाँ पे इसको इस तरीके से अंदर सेट करेंगे और सिलाई लगाएंगे। सिलाई कैसे लगानी है आपको, देखिए सबसे पहले हमें क्या करना होता है, सिलाई लगाने के लिए हमें जो है मशीन का जो ये पैर है ये उतारना होता है, सिंगल पैर हमें लगाना होता है। ठीक है, ये हमारी अम्ब्रेला मशीन है, सिंगल पैर आपको दुकान से बड़ी आसानी से मिल जाता है। तो आपको ये पैर अपना उतार लेना है और यहाँ पे आपको सिंगल पैर लगाना होता है। ठीक है, ये देखिए इस तरह का सिंगल पैर है हमारा। ये ये आपको दुकान से, जहाँ से आप मशीन की सर्विस वगैरह करवाते हो या फिर मशीन की दुकान से ये आपको बड़ी आराम से मिल जाता है सिंगल पैर। हमारी ये अम्ब्रेला मशीन है, आपके अगर छोटी मशीन हो, छोटी मशीन का भी बड़ी आराम से ये पैर मिल जाता है। तो आप दुकान से एक सिंगल पैर ले लें, आपकी मशीन छोटी हो या बड़ी हो उसी हिसाब से आपको ये पैर लेना है और यहाँ पे आपको पैर को सेट कर लेना है। ठीक है, अब देखिए सुई को आपको इस तरीके से रखना है कि पैर के ज़्यादा अंदर सुई ना हो, थोड़ी बाहर की तरफ आपकी ये पैर की सुई हो। तो इस तरीके से मशीन का जो पैर है इसको सेट कर लेंगे। ठीक है, तो आपको पाइपिंग बनाने में बिल्कुल आसानी होगी। तो अब देखिए इस तरीके से कपड़े को हमें फोल्ड कर लेना है डोरी अंदर रखते हुए, और यहाँ पे आपको सिलाई लगानी है। ठीक है, आप देख सकते हैं, मैं जूम करके दिखा देता हूँ आपको। यहाँ पे देखिए इस तरीके से धागे को कपड़े के बीच में रखना है और पाइपिंग आपको बना लेनी है। तो देखिए इस तरीके से हमारी ये पाइपिंग एकदम गोल पाइपिंग बनी है, धागा हमारा बीच में है। धागा बीच में रखते हुए आपको सिलाई लगानी है तो आपकी बिल्कुल गोल पाइपिंग बनेगी। तो ये जो हमारा कपड़ा है, पूरे कपड़े की आपको इसी तरीके से पाइपिंग बना लेनी है। तो देखिए इस तरीके से हमने पाइपिंग बना ली है। अब आपको क्या करना है, यहाँ से अगर आपका मार्जिन ज़्यादा है तो हल्का हल्का मार्जिन आपको कटिंग कर लेना है। ठीक है, दो या तीन पॉइंट का मार्जिन आपको रखना है, ज़्यादा मार्जिन नहीं रखना है। अब देखिए अब हमें इसमें लगाना है गले में, तो गले में हमें पाइपिंग को इस साइड में लगाना है।
तो यहाँ पे हमें देखिए हमारी जो गले की शेप है इस साइड में हमें नज़र नहीं आ रही है कि हम पाइपिंग कहाँ लगाएं। तो इसके लिए आपको क्या करना होता है, यहाँ पे एक सिलाई लगानी होती है ताकि हमें गले की शेप का पता रहे कि हमें पाइपिंग कहाँ लगानी है। वो सिलाई हमारी इस साइड में दिखाई देगी। तो पहले आपको देखिए बुकरम की जड़ में आपको सिलाई लगानी है, ठीक है। बुकरम के ऊपर आपको ये सिलाई नहीं लगानी है, बिल्कुल बुकरम की जड़ में सिलाई लगाएंगे ताकि हमें गले की शेप का अंदाज़ा रहे। तो देखिए सिलाई हमने लगा दी है बुकरम की जड़ में। अब इस साइड से आप देख सकते हैं यहाँ पे हमें ये सिलाई नज़र आ रही है, इसी सिलाई के ऊपर हमको पाइपिंग लगानी है। इसी सिलाई के ऊपर पाइपिंग लगाएंगे तो हमारी पाइपिंग गले के बिल्कुल बराबर लगेगी। तो देखिए पाइपिंग वाला जो है साइड बाहर रखेंगे और जो हमने कट की है मार्जिन वाली साइड गले की अंदर की तरफ रखेंगे, ठीक है। पाइपिंग आपको कहाँ रखनी है, ये जो सिलाई है ना बिल्कुल इसके ऊपर सिलाई के ऊपर रखनी है। जो हमने बुकरम की जड़ में सिलाई लगाई है उसी सिलाई के ऊपर आपको पाइपिंग वाली सिलाई मिलानी है और इसको लगा देना है। तो ये सिलाई हमें बिल्कुल आराम से लगानी है, जल्दबाजी नहीं करनी है। इस सिलाई को हमें बिल्कुल आराम से लगाना होता है। जो सिलाई हमने नीचे की तरफ लगा रखी है बुकरम की जड़ में, उसी सिलाई के ऊपर हमें ये पाइपिंग लगानी होती है। तो हमारी पाइपिंग एकदम परफेक्ट लगेगी। तो इस तरीके से आपको बिल्कुल आराम से ये सिलाई लगा देनी है। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से हमने इसको बिल्कुल गोल घुमा दिया है सिलाई के ऊपर। इस, इस साइड में आप देख सकते हैं जो सिलाई हमने बुकरम की जड़ में लगाई थी उसी के ऊपर हमने ये पाइपिंग लगा दी है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ये पाइपिंग यहाँ तक लगा लेनी है। अब इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे लेना है कुर्ती का पीस और इसमें आपको इस तरीके से सेंटर का निशान लगा लेना है, ठीक है। सेंटर का निशान हमने क्यों लगाया, ये देखिए जो गले में हमने सेंटर लगाया था उसको मिला लेना है इस तरीके से और पहले कच्ची सिलाई मारनी है ताकि आपका गला बिल्कुल सीधा लगे, ठीक है। ये कच्चा मार लेना, आपको गले को बिल्कुल सीधा लगाना है। तो देखिए कच्ची सिलाई हमने इसमें मार ली है। अब कच्ची सिलाई मारने के बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको सिलाई मारनी है, ठीक है। जो पाइपिंग लगाने में हमने सिलाई लगाई है उसी सिलाई के ऊपर हमें पाइपिंग लगानी है, ठीक है। सिलाई आपको नज़र आ रही है बिल्कुल, तो उसी सिलाई के ऊपर आपको सिलाई लगानी है जो सिलाई हमने पाइपिंग लगाने में लगाई है। तो आपकी पाइपिंग बिल्कुल एक बराबर दिखेगी और बिल्कुल गोल पाइपिंग आपकी लगेगी। ये सिलाई आपको बिल्कुल आराम से मारनी है, ध्यान से, जल्दबाजी नहीं करनी है।
तो देखिए सिलाई हमने इसमें लगा दी है। इस तरीके से हमारी ये पाइपिंग देखिए एक बराबर नज़र आ रही है। अब आपको सिंपल क्या करना है, एक एक पैर के मार्जिन से अंदर का कपड़ा निकाल देना है। ठीक है, अंदर का कपड़ा निकालने के बाद आपको गोलाई में कट लगाने हैं इस तरीके से। बारीक बारीक कट आप लगा लें सिलाई को बचाते हुए। इस तरीके से देखिए कट हमने लगा ली है। कट का फ़ायदा ये होता है, अब हम गले को अंदर की तरफ पलटेंगे तो गला हमारा आसानी से अंदर की तरफ पलटा जाएगा। अब इसको गले को अंदर की तरफ इस तरीके से आपको पलट लेना है। इस तरीके से देखिए अंदर की तरफ पलटेंगे। अंदर की तरफ इस तरीके से पलटने के बाद इसके ऊपर पहले हमें प्रेस कर लेनी है, थोड़ी-थोड़ी प्रेस कर लेंगे। तो प्रेस हमने इसके ऊपर कर ली है और आप देख सकते हैं कितनी सफाई से हमारी ये पाइपिंग लगी है, बिल्कुल एक बराबर हमारी ये गुम पाइपिंग लगी है। तो इस तरीके से आपको पाइपिंग लगानी है। देखिए अंदर की साइड से मैं आपको दिखा देता हूँ, इसको उल्टा करके इस तरीके से यहाँ से देखिए अंदर की साइड से भी देखिए हमारी एकदम फिनिशिंग आई है, सफाई से हमारी ये पाइपिंग लगी है। तो इस तरीके से आपको पाइपिंग लगानी है। यहाँ पे हम तुरपाई कर लेंगे। तो इस तरीके से आपको ये पाइपिंग लगानी है। बिल्कुल आसान तरीका आपको बताया है पाइपिंग लगाने का। दोस्तों वीडियो अगर आपको पसंद आई हो वीडियो को लाइक करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय से मिलती रहे। तो मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। Thank you for watching.